अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope के लास्ट practicals आप लोगों ने बहुत अच्छे से लिख लिए होंगे और आप लोगों को अच्छे से समझ भी आ गए होंगे। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्सपेरिमेंट नंबर नाइन, राइट। और हमारा एक्सपेरिमेंट नंबर नाइन है ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन ऑफ Spearmint, ठीक है। लास्ट टाइम हम लोगों ने पढ़ा था ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन ऑफ पेपरमिंट, ठीक है। वो जो पेपरमिंट था वो पुदीने की एक किस्म थी, ठीक है। लेकिन ये जो Spearmint है ये वो पुदीना है जो कि हमारे घरों में मौजूद होता है, जिसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं, यानी कि गार्डन मिंट, ठीक है। पुदीना हो गया। कॉमन नेम या आप लोग लोकल नेम या उर्दू नेम आप कहते हो पुदीना आ गया या गार्डन मिंट आ गया, जो कॉमन नेम हो गया उसका। बायोलॉजिकल सोर्स की बात करते हो तो आप कहते हो मेंथा स्पाइकेटा, इसका बायोलॉजिकल सोर्स जो है वो मेंथा स्पाइकेटा है। फैमिली लेबिएटी फैमिली से बिलोंग करता है या फिर हम इसको लेमिएसी फैमिली भी कहते हैं, ठीक है। दोनों I mean alternate names हैं इनके फैमिली के, सेम फैमिली है, बस नाम पहले इसको लेबिएटी फैमिली कहा जाता था, अब इसको लेमिएसी फैमिली कहा जाता है। पार्ट यूज, हम लोग इसका कौन सा हिस्सा इस्तेमाल करते हैं? हम इसका इस्तेमाल करते हैं फ्रेश लीव्स या ड्राइड लीव्स, ठीक है। या तो हम लोग इसके फ्रेश तरोताज़ा पत्ते लेंगे या फिर हम लोग खुश्क पत्ते लेते हैं इसके। Chemical class, it belongs to volatile oils. Last time भी मैंने कहा था कि वॉलेटाइल ऑयल्स को हम लोग एसेंशियल ऑयल्स का भी नाम देते हैं। एसेंशियल ऑयल्स का नाम हम लोग इसको इस वजह से देते हैं क्योंकि इनके अंदर एसेंस होती है, ठीक है, यानी कि खुशबू होती है। फिर हम लोग कहते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट्स। कॉन्स्टिट्यूएंट्स इसके अंदर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स कौन कौन से होते हैं? आप कहते हो मेंथोल, पाइनिन, लाइमोनिन, कार्बोन, ठीक है। मेंथोल होता है इसमें, पाइनिन होता है, लाइमोनिन होता है और फिर कार्बोन होता है इसमें। चार इसके अंदर और भी बहुत सारे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे सिर्फ वॉलेटाइल ऑयल्स की बात कर रहे हैं और उनमें से भी हम लोगों ने कुछ के नाम लिख लिए। ठीक हो गया। फिर अगर हम लोग इसके यूजेस की बात करें तो आप कहते हो नोजिया में जब मतली आती है उस टाइम पे हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं मतली के लिए। मसल क्रैम्प्स, अगर पट्टी पट्ठों के अंदर खिंचाव पैदा होता है, लाइक आप लोग कहते हो कि जो मेन पट्ठे हैं वो खिंच गए हैं या फिर उनके अंदर जो है वो क्रैम्प्स पड़ गए हैं, आप लोग कहते हो खलियाँ पड़ जाना, ठीक है, मसल क्रैम्प्स हो जाते हैं। इनडाइजेशन यानी कि हाजमा अगर ख़राब हो जाता है तो उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। और कूलिंग इफेक्ट इन फार्मास्यूटिकल्स, हम लोग बहुत सी अद्वियात में कूलिंग इफेक्ट के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी कि ठंडक का एहसास देने के लिए हम लोग मेंथॉल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। फिर हेडेक, सर दर्द में भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स को यूज़ करते हैं, राइट। अब इसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे, इसके बिल्कुल ऑपोजिट यानी कि मुखालिफ सिमत में जो आपका वाइट पेपर है, इसके ऊपर आप क्या करोगे, ऊपर ऊपर आपने लिखा एक्सपेरिमेंट नंबर नाइन है तो नाइन लिखोगे, नीचे ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन ऑफ Spearmint, ठीक है, नाम लिख लिया जो हमारे एक्सपेरिमेंट का था। उसके नीचे अगर आपके पास सैंपल है तो आप लोग उसको पैकेट में डाल के, ठीक है, ये ड्राइड फॉर्म में है, आप लोग ड्राइड लीव्स उसके ले लो और उसको आप एक पैकेट में या किसी भी तरह से पेस्ट करना चाहो आप लोग उसको पेस्ट कर देते हो। साथ में आप लोग उसको लेबल कर दो कि ये Spearmint है या पुदीना है, और इसके साथ आप उसकी पिक्चर लगा दोगे Spearmint की। ठीक हो गया। Next experiment number ten. Experiment number ten हमारा है organoleptic evaluation of curcuma. Curcuma हम लोग कहते हैं लोकल नेम या कॉमन नेम, आम जुबान में हम लोग इसको curcuma को क्या कहते हैं, हल्दी। हल्दी कहा जाता है, हम लोग जो घरों में इस्तेमाल करते हैं हल्दी। बायोलॉजिकल सोर्स की बात करते हो तो curcuma लोंगा, पहला वर्ड का पहला लेटर कैपिटल आएगा, बड़ा आएगा, और दूसरे लफ्ज का पहला लेटर जो होगा वो स्मॉल आएगा। ठीक हो गया। curcuma लोंगा फैमिली इसकी जिंजीबिरेसी फैमिली से बिलोंग करता है। पार्ट यूज, हम लोग इसका कौन सा हिस्सा इस्तेमाल करते हैं, हम इसके ड्राइड राइजोम इस्तेमाल करते हैं। राइजोम क्या होता है, आपके जड़ का, सॉरी तने का वो हिस्सा जो जड़ नुमा होता है, या तने का वो हिस्सा जो ज़मीन से नीचे होगा और जड़ नुमा होगा और वो इस तरह की डायरेक्शन में होगा, यानी कि ये अगर ज़मीन है या आपका तना है तो आपके तने का वो हिस्सा जो ज़मीन के नीचे होगा और वो इस तरह से लेटा हुआ है, ठीक है, ये आपका राइजोम होता है। ठीक हो गया। अब आप लोग कहते हो केमिकल क्लास, किस केमिकल क्लास से बिलोंग करता है, it belongs to volatile oils. ये भी वॉलेटाइल, इसके अंदर यानी कि वॉलेटाइल ऑयल्स भी होते हैं। कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात करते हो तो इसके अंदर करक्यूमिन पाया जाता है, ठीक है, वॉलेटाइल ऑयल कौन सा है, इसके अंदर करक्यूमिन है। यूजेस की बात करते हैं तो हम लोग इसको एंटी इन्फ्लामेटरी के तौर पर लेते हैं, यानी कि अगर सोजिश हो जाती है, सूजन हो जाती है तो उसके लिए हम लोग लेते हैं। लाइक जैसे हम लोगों को इंटरनल ज़ख़म हो जाते हैं, अंदरूनी ज़ख़म होते हैं, तो हम लोग हल्दी का दूध पीते हैं, ठीक है, ताकि जो भी सोजिश है, जो सूजन है वो कम हो जाए। यूज़ इन जॉन्डिस, जॉन्डिस में, यरकान में हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। यूज़ इन गॉल स्टोन्स, ठीक है, अगर गॉल ब्लैडर में अगर स्टोन्स पथरी हो जाती है, यानी कि स्टोन्स हो जाते हैं, तो उसके अंदर हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। अब इस एक्सपेरिमेंट नंबर टेन के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे वाइट पेपर पे अब आप क्या लिखोगे, इस तरह से आप लोग पहले पहले ऊपर एक्सपेरिमेंट नंबर टेन नीचे लाइन लगा के उसका टाइटल लिखोगे, ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन ऑफ curcuma. फिर आप लोग एक पैकेट के अंदर अगर आपके पास curcuma जो है वो पूरा का पूरा मीन इस फॉर्म में है, साबित मीन साबित है आपके पास, तो आप लोग उसको पैकेट में डालो। अगर आपके पास पाउडर फॉर्म में है तो आप अपने पैकेट के अंदर पाउडर डालोगे, ठीक है। और इसके नीचे आप लोग एक ऐसी पिक्चर लगाओ जिसमें पाउडर भी नज़र आ रहा हो और आपके पास वो चीज़ मीन रियल में भी वैसी हो, लाइक साबित किस्म की वैसी रखी हुई हो, ताकि आपको डिटेक्शन में जो है वो प्रॉब्लम ना हो। क्लियर है? राइट। नेक्स्ट प्लांट या नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट आप लोग कहते हो experiment number 11, organoleptic evaluation of ginger. Common name ginger आ गया आपका। उर्दू नेम आप कहते हो अदरक या सौंठ। हम लोग अदरक का पाउडर बना लेते हैं, ठीक है, हम कहते हैं सौंठ पाउडर। आप लोग इसको उर्दू में लिखना चाहो तो आप लोग लिख सकते हो सौंठ पाउडर, ठीक है, सौंठ। बायोलॉजिकल सोर्स कहते हो जिंजीबर ऑफिसिनेल, ठीक है, जिंजीबर ऑफिसिनेल। और फैमिली जिंजीबिरेसी। पार्ट यूज आप कहते हो ड्राइड राइजोम, इसका भी ड्राइड राइजोम इस्तेमाल किया जाता है। और केमिकल क्लास, इसके अंदर बहुत ज़्यादा मिकदार में रेजिन्स भी मौजूद होते हैं और वॉलेटाइल ऑयल्स भी मौजूद होते हैं। अगर हम लोग देखें केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स में वॉलेटाइल ऑयल्स तो आपके पास जिंजीरोन होता है, जिंजीबिरीन होता है। और अगर आप लोग रेजिन्स की बात करो तो जिंजीरोल होगा, शोगोल्स होगा और जिंजी डायोल्स होते हैं, राइट। जिंजी डायोल्स आ गए इसके अंदर। फिर यूजेस की बात करते हैं तो आप लोग कहते हो इसके अंदर स्टिमुलेंट के तौर पे हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी कि तहरीक देने वाला, कार्मिनेटिव के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। और use in cold and cough, नज़ला ज़ुकाम में हम लोग इसको कहवा जात में इस्तेमाल करते हैं, and use in asthma, right. अब इसके ऑपोजिट साइड पे आप देखोगे एक्सपेरिमेंट नंबर वन लिखोगे वाइट पेपर पे, साइड पे आपने इसके दो मार्जिन्स लगा ली, ऊपर ऊपर आप लोग टाइटल लिखोगे ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन ऑफ जिंजर। अगर आपके पास जिंजर जो है वो आपके पास इस तरह से ड्राइड फॉर्म में है तो आप लोग इसको पूरी की पूरी ड्राइड फॉर्म में है तो फिर आप लोग उसको पैकेट में डालते हो, अगर नहीं है तो आप लोग इस तरह से उसका सौंठ पाउडर ले लेते हो, ठीक है। ये आपने थोड़ा सा भी बेशक ले लो तो इनफ होगा, ताकि अगर आप लोग इसको डिटेक्ट करते हो तो कैसे करोगे, आप लोग इसको हल्का सा हाथ पे लेकर और इसको स्मेल करते हो, ठीक है, उसको स्मेल करोगे आप लोग और आपको इसमें से एक ख़ास किस्म की या स्पेसिफिक आपको फ्रेगरेंस आती है, ठीक है, जो कि जिंजर की होगी। आपने पैकेट में डाला जिन सौंठ पाउडर और सामने आपने मेंशन कर दिया जिंजर, और इसी तरह से आपने उसकी पिक्चर लगा दी।
राइट। आज के प्रैक्टिकल्स यहीं तक के। नेक्स्ट टाइम हम लोग इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे एक्सपेरिमेंट नंबर ट्वेल्व और ऑनवर्ड हम लोग उसको आगे तक लेकर चलेंगे। I hope कि आपको प्रैक्टिकल सही से समझ आ गए होंगे। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।